नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सुनील, आपके अपने YouTube channel SUNIL COWFARMING में आपका हार्दिक स्वागत है। तो एक बार मैं लंबा सफ़र तय करके पहुंचा हूं गांव किरडान, जो कि भट्टू हरियाणा भट्टू के अंतर्गत आता है। और यहाँ पर युवा साथी हैं सतबीर गोदारा, एक बार हाथ हिला करके अभिवादन जरूर स्वीकार करें तो आप देख सकते हैं। और मैं इनके बारे में बताना चाहूँगा कि टेक्सटाइल मिल सूरत में ये कार्य करते थे और उसके बाद जब इनका कोरोना में हृदय परिवर्तन हुआ तो उसके बाद से इन्होंने पशुपालन शुरू किया। और यहाँ पर आप देख सकते हैं इनके पास एक से एक लंबी कतार में देसी गौवंश आप देख सकते हैं, टॉप क्वालिटी, बहुत ही सुंदर, ये देखें। तो उसके बाद पशुपालन में आए और काफ़ी हद तक उसमें सफलता भी हासिल की। तो यहाँ पर आप देखिए ये गौ माता देख सकते हैं, बहुत ही शानदार। और इनका और भी अन्य गौधन है, आपको बारीकी से दिखाता हूँ और उसके बारे में जो भी डिटेल है इनसे जानते हैं। पीछे भैंस भी इन्होंने काफ़ी रखी हुई है और काफ़ी अच्छा गौपालन कर रहे हैं। और ज़्यादातर इनके पास जो है देसी गौवंश है और भैंस भी है। तो एक बार इधर आइए आप सामने। तो सामने आप देख सकते हैं युवा साथी हैं सतबीर। तो इनसे जो पूरी डिटेल जानते हैं कि कैसे गौपालन में आए और कैसे इन्होंने इसमें सफलता प्राप्त की और किस तरह से इन्होंने गायों का दूध बढ़ाया और पूरी काफ़ी सारी जैसे इनसे बातचीत हुई तो इन्होंने बहुत सारी चीज़ें मेरे को बताई। तो सबसे पहले नमस्कार भाई साहब।
नमस्कार जी।
तो सतवीर जी, सबसे पहले तो मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि जैसा कि आपने मेरे को बताया कि पहले कपड़े के कारोबार में सूरत आप जॉब करते थे या जो भी आपका उद्योग था खुद का, तो उस हाँ हाँ टेक्सटाइल में, हाँ हाँ अच्छा अच्छा
हाँ हाँ टेक्सटाइल में दादू प्रोसेस प्राइवेट लिमिटेड जो सूरत कड़ोदरा तहसील के मतलब उप तहसील के अंतर्गत आती है।
अच्छा अच्छा जी, तो वहाँ कार्य करते थे आप?
हाँ। वहाँ कार्य करता था मैं, सेल डिपार्टमेंट में मैनेजर था।
अच्छा अच्छा, मैनेजर थे।
हाँ हाँ वहाँ मैंने 2008 से चालू की थी और 2020 तक जॉब वहाँ पे की।
हम्म हम्म। अच्छा अच्छा।
पर उसके बाद जो कोरोना आई थी उसके बाद वहाँ से जॉब छोड़ने का मैंने विचार किया, उसके बाद यहाँ आया।
अच्छा अच्छा। हाँ हाँ हाँ। हम्म हम्म हम्म।
फिर मैं फील्ड में जाना चाहता था कपड़े वाले में, पर वो उसमें मेरा मन ऊब चुका था।
अच्छा अच्छा। अच्छा अच्छा।
फिर खेती बाड़ी का इतना था नहीं।
हम्म हम्म।
उसके बाद पशुओं से मेरे को शुरू से ही रुचि थी।
अच्छा अच्छा।
अपने पास पहले आठ दस बारह पशु रखते थे, ठीक है।
ठीक है ठीक है।
तो फिर मैंने पशुओं का करने के लिए सोचा, फिर मैं गाय लेके आया, फिर मैं कहीं से ये गाय लेके आया, ठीक है।
हम्म हम्म हम्म। हाँ जी हाँ जी। अच्छा अच्छा। थोड़ा आगे आ जाओ आप, इसका पूरा व्यक्तित्व भी दिखा देते हैं इसी वीडियो के अंदर।
हाँ
अच्छा।
ये मैं लेके आया, किसी यार मित्र ने बताई थी, मैं यार कोई देसी गाय बताओ जो बढ़िया हो, शांत स्वभाव की हो।
हाँ जी हाँ जी। हाँ जी हाँ जी।
फिर ये लेके आया उसके मामा के यहाँ से।
अच्छा जी।
तो उस टाइम लेके आया था, ये चार महीने के करीबन गाभिन थी और एक किलो दूध था इसका, ठीक है।
हाँ जी। अच्छा।
फिर वो दूध से मेरे कोई मतलब नहीं था, मेरे को ये था भी मैं देसी गाय तैयार करूँ भी यहाँ कोई आके देखे तो किसी को लगे भी वास्तव में डांगर नहीं खड़ा, एक पशु खड़ा है, ठीक है।
बिल्कुल बिल्कुल। हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल, बैठ जाओ।
हाँ तो उस हिसाब से मैं ये इसको लेके उसको तैयार की और इसने चौथे महीने की चौबीस तारीख को बच्ची को जन्म दिया।
ठीक है जी। हाँ जी हाँ जी। अच्छा अच्छा।
काफ़ी सुंदर थी, हाइट बॉडी भी बहुत अच्छी थी, हम्प की शुरुआती उसकी लगभग चार उंगल थी, हैं।
हम्म हम्म। अच्छा अच्छा जी।
वो जो अब ये लिम्पी आई उसमें उसकी डेथ हो गई लंपी से, हाँ।
अच्छा अच्छा, लंपी से जी जी से। ओहो।
और इसने जैसे मतलब मैंने अनुमान लगाया था भी ये पंद्रह प्लस जाएगी, पर इसने मेरे को बच्ची को दूध पिलाने के बाद मेरे घर पे कंप्यूटर कांटे के तोल साढ़े सोलह लीटर दूध निकाला।
अच्छा अच्छा जी। हम्म हम्म। साढ़े सोलह लीटर।
हाँ, मेरी अनुमान था भी ये बीस प्लस निकाले, परंतु डिलीवरी के टाइम थोड़ी सी गड़बड़ हो गई थी।
वाह जी वाह, बहुत बढ़िया। हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म।
भी इसको ब्याने में जो अपना घड़ा या मटिंडी आती है ना, वो अंदर फूट गया था और उससे इसको थोड़ी सी अंदर कोई दिक्कत हो गई थी।
हाँ हाँ हाँ। अच्छा अच्छा। अच्छा अच्छा।
वो बाद में जैसे मैंने देसी इलाज किया नीम के पत्ते और हल्दी का, उस टाइम खिलाने के बाद मतलब इतनी इतनी बड़ी गांठें सी निकली थी।
हम्म हम्म। अच्छा अच्छा। हाँ जी हाँ जी।
फिर इसने उसके बाद दूध के लेवल पे आई है।
अच्छा, दूध के लेवल पे बड़ी।
हाँ, और इससे मतलब बहुत अच्छा रिजल्ट मिला।
ठीक है जी, ठीक है।
इससे प्रभावित होकर फिर मैंने और बच्चियाँ लानी चालू की, जो भी मेरे को मतलब देखने में वो लगे, ऐसा लगे भी ये दूध दे सकती है।
अच्छा अच्छा। हम्म हम्म।
फिर मैं ये बाकी बच्चियाँ लेके आया।
हाँ हाँ हाँ। ठीक है जी, ठीक है, बहुत बढ़िया।
हैं हाँ,
तो इस गौ माता का आपको पूरा मैं व्यक्तित्व आपको दिखाता हूँ। तो कद काठी और उससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं।
पूरे शांत स्वभाव की है, कोई वो नहीं है, कैसे भी कैसे भी करो, हैं, चाहे न्याणा लगा के दूध निकालो चाहे बगैर न्याणे के निकालो, कोई वो नहीं है।
ये देखें, शांत स्वभाव और श्याम रंग में बहुत ही शानदार। हम्म हम्म।
अभी भी इसके बच्ची मर चुकी है, फिर भी ये बड़े शान से दूध देती है।
हाँ हाँ। अच्छा अच्छा।
हाँ, कोई दिक्कत नहीं है, है।
तो ये देखिए आप, अब कितने महीने की होगी अभी ब्याई हुई है वैसे?
अभी ये चौथे महीने की, हाँ भी ये गाभिन है, लगभग डेढ़ दो महीने की।
गाभिन है क्या? अच्छा अच्छा। अच्छा अच्छा।
अभी मैंने इसका मतलब दूध में थोड़ी सी चरकेपन की शिकायत है तो मैंने दूध छोड़ दिया इसको।
अच्छा, छोड़ दिया, चरचरा होने लग गया।
हाँ, निकालता हूँ दो चार दिन से और वो ऐसे ही डाल देता हूँ।
हाँ हाँ हाँ।
है, फिर अभी हिम्मत नहीं टूटी है, फिर दोबारा इसको फिर तैयार करूँगा, है, और इससे फिर पहले से भी बढ़िया रिजल्ट लूँगा।
ठीक है ठीक है। तो पीछे से आप देख सकते हो। हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा अच्छा जी, नहीं नहीं, बहुत बढ़िया जी। तो आप पीछे से आप देख सकते हैं जो चौड़ाई, ये देखें, जैसे कि बूढ़ी माई भारती जित्तू भाई के पास जो गायें हैं तो उसके पीछे भी जो स्पेस है ये इस तरह का ज़्यादा देखने को मिलता है। तो इस तरह की जो पीछे से पुट्ठे की चौड़ाई जो मिलती है वो काफ़ी शानदार दूध उत्पादन क्षमता मिलती है। उसके बाद बताएं भाई साहब जो ये और हैं ये आपके पास, और एक और ये जो इस इसके बारे में बताएं जो अभी एक आध दिन में ही बच्चे को जन्म देने वाली है।
उसके बाद है ये बच्ची है, बस अभी एक आधे दिन में जैसे रात को दे दे, आए
थार पारकर नस्ल की गायें हैं और थोड़ी
ब्याने वाली है अभी ये,
बादी की शिकायत है अभी। ये देखें, हम्म, थोड़ा सा पैर हटवाना।
बहुत शांत स्वभाव की है। देखो
ये ये पिंक कलर के आप देख सकते हो, फर्स्ट टाइमर पक्षी है और स्पेस काफ़ी शानदार।
थनों को कैसे भी छुओ,
ये देखें आप, किट्स के बीच में जो स्पेस है काफ़ी शानदार, बहुत ही बेहतरीन है।
लगभग चार से पाँच उंगल का स्पेस है, किसी साइड से भी देखो चाहे।
हाँ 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 हाँ, ये देखें आप, मैं इसके लिए बिल्कुल नया हूँ और ये देखिए आप, बहुत ही पिंक कलर के, बहुत ही शानदार। तो इसके बारे में जो डिटेल है वो और बताएँ, जो जैसा कि आपने मेरे को बताया था।
ये कोई भाई इधर से इसको गौशाला में लेके जा रहा था, पर इसकी हाइट बॉडी मेरे को अच्छी लगी और अपना देसी गाय के प्रति अपना रुझान था ही।
अच्छा अच्छा। हाँ हाँ हाँ। हाँ जी हाँ जी।
फिर मैंने उनको बोला भी ये तुम मेरे को दे जाओ, तुमको तो गौशाला में देनी है।
हाँ हाँ हाँ।
वो बोले भी ये बाहर मत छोड़ना, अगर रखो तो रख लो।
हम्म हम्म हम्म।
उस टाइम उन्होंने बोला अगर ये गाभिन है तो तीन महीने की है, नहीं तो नहीं है। पर ये तीन महीने की गाभिन नहीं थी और थोड़ी सी कमज़ोर भी थी।
अच्छा अच्छा। नहीं थी। हम्म हम्म अच्छा अच्छा।
जब आई थी ना तब बहुत कमज़ोर है। अभी भी बाकी बच्चों से कमज़ोर है ये, है उम्र के हिसाब से वो सबसे बड़ी भी है।
हाँ हाँ हाँ। हम्म हम्म। अच्छा अच्छा।
पर फिर भी बाद में इसको टिक्का रखवाया गया, ठीक है, हरियाणा नस्ल का टिक्का रखवाया है।
हाँ हाँ। एक चीज़ और आपको मैं दिखाना चाहूँगा कि किसी भी तरह से जैसे कि इन्होंने इनकम जैसे बताई भी काफ़ी अच्छी इनकम ले लेते हैं तो काफ़ी आसान नहीं है ये। ये देखें इनका जो किस तरह इनके बीच में ये देखिए बनाया हुआ है, सर्दी का मौसम थोड़ा शुरू हो गया है और काफ़ी अच्छी कारीगरी करी गई है। तो यहीं उनके बीच में सोना पड़ता है, जब जाके पैसे कमाए जाते हैं, मेहनत करनी पड़ती है। अंदर आप एसी चला के या रूम में बैठ जाओगे तो करके इस तरह से सतवीर जी हैं, इस तरह से कमाई नहीं होगी, यही बात है।
हाँ जी, पूरा दिन।
इनके बीच में ही रहते हो। तो जैसा कि आपने बताया कि इतने जैसे कि टोटल आपके पास अड़तालीस पशु हैं।
हाँ जी, छोटे बड़े अड़तालीस पशु अपने पास।
हाँ और दो लोग ही संभालते हो उनको आप?
हाँ जी, मैं और मेरी मम्मी दो ही।
अच्छा बहुत बढ़िया जी।
हाँ।
तो काफ़ी मेहनत कर रहे हो फिर तो हैं?
हाँ जी, ये क्या जी, अगर हम आदमी रख लेंगे तो हम फ्री हो जाएंगे, ठीक है।
हाँ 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 हाँ।
फिर अपने को ये ध्यान नहीं रहा अभी आज किस पशु ने पानी पिया, किसने क्या खाया क्या नहीं खाया, ठीक है, किसको क्या दिक्कत है।
हाँ हाँ हाँ।
अब इनके
जिस तरह से वहाँ आप मैनेजमेंट करते थे उस हिसाब से यहाँ मैनेजमेंट कर रहे हो, बहुत बढ़िया।
हाँ हाँ, वहाँ भी मैं मेरा खुद मैनेजमेंट करता था ऊपर से लेके नीचे तक, और यहाँ भी करता हूँ।
हाँ प्रैक्टिकल काम कर रहे हो, यूँ नहीं भाई कोई बातों के तीर चला रहे हो उस हिसाब से, हैं?
हाँ हाँ, खुद इनके खाने पीने का मतलब क्या फीड देनी है
बहुत बढ़िया जी। तो दूध जैसे निकालने में कोई इतने पशुओं का दिक्कत नहीं होती?
ना जी, कोई दिक्कत नहीं है।
कोई दिक्कत नहीं?
हाँ, दोनों जैसे दो चार पशु है वो मम्मी को दे देते हैं, मेरे को नहीं देते, ज़्यादा मेरे को देते हैं, मम्मी को नहीं देते।
मम्मी और आप दोनों हैं, माता जी हैं, बहुत बढ़िया। हाँ हाँ अच्छा अच्छा।
हाँ, तो दोनों मिल के निकाल लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और आदमी रखने के लिए अभी तक सोचा नहीं, आगे देखेंगे।
बहुत बढ़िया। हाँ हाँ इन फ्यूचर है, बहुत बढ़िया।
हाँ।